लेटेस्ट अपडेट के लिए अल्टरा चनल को सब्सक्राइब करें और डेल आईकन को प्रेस करें चले सार सो रुपे कमाने मालिक है आप मार भी सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं लेकिन सार काम तो आप सिर्फ यही कर सकते हैं हो एक है मुझे दो लाख रुप्य चाहिए अब इसी वक्त दो लाख रुप्य इसी वक्त मैं कहां से ला सकता हूं सर से gratitude तुम और पूछते मुझसे कुछ बी करो चौरी करो चौरी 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 पता बता दो के तो आसान हो जाएगा चौरी कर सी आँ किमत 2,00,000 रुपई की आजकल के जमाने में कीमत ही क्या होती है उस मामूली से नेगेटिव भी कीमत 2,00,000 से ज्यादा और क्या हो सकती है ? अगर वो नेगेटिव मामूली होता तो उसके 2,00,000 तो क्या तुम दो रुपई भी नहीं देते। बर्खुर्दार उस नेगेटिव में तुम्हारे किये हुए जुर्म का सुबूत है यह ब्लैक मेलर टाइगा कितनी कीमत चाहिए तुम उस नेगेटिव की अहां अमा इसी भी क्या जल्दी है किमत चुकाने की बर्खुर्दार जब जरूरत पड़ेगी तो ले लेंगे तुमसे लेंगे हाँ हलो प्रिया मैं मर बोल रहा हूं पोन मत काटना प्लीज क्या बात है बिटा बहुत परिशान लग रहे हो कुछ नहीं मा तुम मुझसे कुछ चुपा रहे हो कोई केस उलज गया है क्या शायद मेरी जिंदिगी का ही केस उलज गया है प्रिया से जगड़ा हो गया है क्या जगड़ा हुआ होता, तो कोई परिशानी नहीं थी, यहां तो बिना जगड़े के ही, मेरा सब कुछ उजड़ गया सब कुछ उजड़ गया? क्या बात है? मा, अचानक प्रिया मुझसे इतनी नफरत करने लग गई है, उसे मैंने विक्की के साथ हाथ में हाट डाले हुए देखा नहीं बेटा, प्रिया ऐसा नहीं कर सकती, मैं उसे अच्छी तरह जानती हूँ, जरूर उसके कोई मजबूरी होगी मजबूरी? कैसी मजबूरी हो सकती है? आज मैं जवान होई आप यहाँ, आप यहाँ तो है, मगर कैसे? विकी बाबू है विकी है ना, ऊपर बेडरूम में जाईए, थैंक यू थैंक यू I love to love you, baby I love to love you, baby I love to love you, baby याईए, यहाँ जजए थास कहने Shopify वाथ। आज के बाद जादा चालाग बनने की कोशिश मत करना देखो डाले मैं जब किसी से प्यार करता हूं तो बहुत प्यार करता हूं जब नफरत करता हूं तो बहुत नफरत करता हूं ओके गॉड ब्लेसियो आउट गॉड ब्लेस्ट मी और्सव प्यूड बेटी तुम सुबह सुबह कहां चली गई थी जानती हो मैं कबसे तुम्हारे बारे में पूछ रहा हूं जी मैं अपनी सहली के घर गई थी तुम कुछ जिनों से खोई-खोई सी लग रही हो कोई प्राब्लम तो नहीं जी कुछ भी तो नहीं देखो बेटी मैं पुलिस अफसर हूं लोगों के चेहरों को देखकर मैं बहुत कुछ समझ जाता हूं जरूर कोई बात है जो तुम मुझसे चुपा रही हो कोई बोज है तुमारे दिमाग पर इसकी वज़े से तुम इस तरह गुम्सुम रहती हो देखो मुझसे कुछ मत चुपा बिटे कहीं तुम विकी से तु परिशान नहीं देखो अगर तुम्हें में विकी पसंद नहीं तो उसे भूल जाओ मैं तुम्हारी शादी उसी लड़के से करूँगा जिसे तुम दिल से चाहती हो बेटी तुम तो मेरी जिन्दकी हो तुम्हें देख देख कर ही तो तुम्हारा ये बाप 19 साल से जिन्दा है मुझसे कुछ मुछ चुपा बेटी प्रिया जी हाँ मैं प्रिया बोल रही हूँ इस्पेक्टर अमर का एक्सिडेंट हो गया है वो बहुत जखमी हालत में है नेशनल हॉस्पिटल में ओ मैं गॉड्ड क्या नाम बताया आपने कौन सा हॉस्पिटल टॉक्टर साब पुलीस ओफिसर अमर कहा है अमर रूम नंबर 22 में है थैंक यू मुझसे दूर भागने वाली आज मेरी मौत की खबर सुनकर पागलों की तरह मेरे पास दोड़ी क्यूं चली आई मगर वह एक्सिडेंट तुमसे मिलना बहुत जरूरी था तुम हर बाट टालती रही इसलिए मुझे मजबूरन तुम्हें या इस तरह बुलाना पड़ा प्रिया हकीकत क्या है किस हकीकत का जवाब चाहिए तुम्हें वह हकीकत जो अचानक मुझसे नजर फेर लेना वह हकीकत जो विक्की के हाथ में हाथ डालकर यूं होटेल में आना हाँ ये सच है मैं विक्की से शादी करना चाहती हूँ ये सब जूट है मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि तुम विक्की से नफरत करती थी और करती हो और सिर्फ इतना जानता हूँ कि तुम मुझसे मोहब मैं कुछ नहीं जानती। प्रिया, तुम्हारी एक छोटी सी भूल तुम्हें कहां से कहां तक ले जा सकती है। मुझसे कुछ माँ छुपाओ प्रिया, मैं तुम्हारी हर मुश्किल आसान कर दूगा। बोलो, तुम्हें मेरी कसम। बोलो प्रिया, फ्लीज। इतनी बड़ी कसम दिलाकर, मुझे सब कुछ बताने पर मजबूर कर दिया, तो सुनो उस हादसे के बाद, विकी ने मेरा जीना मुश्किल कर दिया, मैं घुट घुट के मर जाओंगी, मुझे बचा लो, अमर, मुझे बचा लो प्रिया, सब ठीक हो जाएगा सर, आपके फॉर्मिला के सामने मेरे सारे फॉर्मिली फ्लॉप हो गए, क्या फसाया आपने प्रिया को हुआ चुमे, दारूपी के कहीं भी कुछ बिवकवास करता रहता है, जादा बखबकी तो ये महिने की पगार काट लूगा, पगार कहां देते हो, जो काटोगे कौन है बे, क्या आद में इंस्पेक्टर, ऐसे घूर घूर के क्या देख रहा है, लोगों को प्लाक मेल करता है, इंस्पेक्टर, पश्टाएगा तो, सर, एसपी साब ने आपको फॉरण बुलाया है, इस तरह एक इजददार आदमी को हवालात में बंद करने की बज़ा जान सकता हूं, सर, वो इजददार नहीं, बहुत बदमाश आदमी है, ब्लाक मेलर है, क्या किया है उसने, सर, चु अपने कॉलिज की कोई दुश्मनी निकाल रहे हो, नो, सर, ऐसी कोई बात नहीं है, देखो अमर, तुम्हारा रिकॉर्ड अच्छ है, इसलिए मैं तुम्हें ज्यादा कुछ नहीं कहना चाहता, लेकिन आएंदा ऐसी गलती मत करना, आखिर कानून है, जब तक विकी के पास तुम्हारे खिलाफ सबूत है, तुम्हारे डाड़ी कुछ नहीं कर सकते, हाँ, एक बात जरूर है, शशी का खून विकी नहीं किया है, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आता, हाँ, अमर एक बात है, जिस वक्त मुझे गाड़ी में बॉड़ी मिली थी, उसकी पिछली रा है, वो मुझे किसी भी कीमत पर पाना चाहता है, ऐसा हर्गेज नहीं होगा, फिकी का ये सपना मैं कभी पूरा हुने नहीं दूंगा, सारी का मपधनी, पीएगी, नहीं, सारी का मपधनी, सारी कोन बोला रे, तुम बोला, ए तुम बोला के, हम नहीं बोला, सा कोन बोला रे, हम बोला, ए तुम बोला हलो गले मिलते हैं मैंने आपको पर कही देखा है ओल्ल फ्रेंट्स वर्य वर्य ओल्ल वर्य ओल्ल फ्रेंट्स बार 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 शराब काड़ा अब आई गर तो बैठो यहाँ बढ़ते सिट सारे गामा पाधाने सा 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 नहीं सौरी बोलो सौरी बोलो सौरी क्यों बाभी जी प्यूटिफुल भाभ नियत मत बिगाड़ू हो चाहे जरब में जरा ऐसे ही होता है लेकिन नियत बद यूटिफुल पंटर प्रविट प्रपर्टी सौरी सौरी अच्छ सौचना मत कि मुझे चड़ गई है चड़ गई है इसको पीना बोलते तुमने पी की तर है क्या समझता है मैंने पीए इसको पीना बोलते है अरे शेर की तरह पीते हैं शेर की तरह मर्द की तरह ऐसे अब बोल मैं कौन हूँ लल्लू मैं लल्लू आरे मैं शेर हूँ शेर मर्द हूँ मर्द मर्द तु है तो मर्द तो तेरा सेट है विक्क्र का है का सेटु बा चीट मेरे साथ ज़्यादा रहा न तो उसका सारा मल हलप कर लूँगा बिखारी बना दूँगा उसे क्या जिल की सलाकों के पीछे बिजवा दूँगा मैं उसे एक बार बता हूँ प्राइवेट है किसी को बता दा मैं विकी ने शेशी का खून किया है और प्रिया को फसादिया है शादी करना चाहता हूँ प्रिया के साथ शादी करना चाहता हूँ इस शादी नहीं बर्बादी होगी बर्बादी क्या होगी उसकी बर्बादी बर्बाद कर दूँगा उसे मैं कहना नहीं है किसी से मैंने कुछ नहीं बोला we are friends friends old friends old friends Oh All and see you किजिए जाता है तेरी भावे के पास तू मेरी भावे के पास Shol चार्ष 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 प्रॉच घुट्डबाइड बोलाइख है Taxi अरे बेटे तुम. अरे बाबा आप कैसे हो? ठीक हूँ तुम कैसे हो? बाबा मुझे घर छोड़ोगे? या क्यो नहीं टेक्सी तुम्हारी यह आजाओ और बाबा कैसे चल रहा आपका काम बस सब ठीक ठाक चल रहा तुम बताओ कैसे चल रहा बस ठीक है बाबा विकी ने शेशी का खून किया है और ब्लिया को फसा दिया है शादी करना चाहता हूं से क्या हुआ बाबा कुछ नहीं मा यह कोई वकत कहा अज कुछ नहीं कह रहा मा इतनी कोशिशों के बाद इतनी बड़ी मुश्किल से दूत कारा मिल गया, मुश्किल, कैसे मुश्किल, सब ठीक ठाक तौक तो है न, ठीक ठाक तो नहीं था मां, मगर इस कसेट के मिलने से सब ठीक हो जाएगा, ये कसेट नहीं प्रिया की जिन्दगी है, किसी ने प्रिया को अपने जाल में फसाने के लिए खून का इल्जाम उसक कि तो दूद कर दूद के और पादी का पानी हो जाएगा है कि अगर यह कैसेट पूलिस स्टेशन पोंच जञीं तो मेरे बेटे को फांसी हो सकती है पहुत कि मैं पॉर्ण टेशन पीफी कहस झाल झाल कर दो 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 झाल झाल भार्वती, भार्वती तुम भार्वती, मैंने तुम्हे कहा कहा नहीं ढूना, ढूनते ढूनते ठक गया था मैं, ढून चुका था मैं, पर मुझे यकीन था एक ने एक दिन तुम मुझे जरूर मिलोगी, जरूर मिलोगी, वा, मिले भी तो कैसे, एक चोर की तरह, चोर मेरी तो किस्मती खराब है पर्वती, उस दिन जो कुछ किया था, तो अलाद की खातिर, और आज पी जो कुछ कर रहा हूँ, तो अलाद की खातिर ये कैसेट अगर पुलिस स्टेशन पहुच कई पर्वती तो हमारे बेटे को फासी हो सकती है, ये कैसेट हमारे बेटे की मौथ है पर्वती, और ये कैसेट मेरे इस बेटे की जिंदगी है, मगर ये बेटा तुमारा नहीं है पर्वती, ये तो सिर्फ राय बादूर का मुझे सेज़ जी का पता बता दो ताके मैं उनकी अमानत उन्हें लोटा दू शायद मेरे इसकरने से भगवाल मेरे पते के गुनाहों को माफ कर दे मुझे माफ कर दे परवती मैं तरह बहुत बड़ा गुनेहकार यह क्या कर रहे हैं आप उठे शायद आमर जाब क्या है आप चाहिए यहां से अच्छा परवती मैं चाहता हूं अगर मैं तुम यखेन दिलाता हूं परवती सेड़ जी को उनकी अमानत जरूर वापस मेलेगी जरूर वापस मेलेगी चाहिए इसके लिए मुझे कोई भी कुर्बानी देनी पड़े कोई भी मा के दे मा जो कुछ तुने कहा है वो जूट है यह सब सच है बेटा यह सब सच है महलों का चिराख है तु जो आज तक इस गरीब के जोपड़ी में चलकर रोशनी करता रहा रोशनी तो तु है मा जिसने तेल की तरह जल जल कर इस दिये को रोशन किया जिन रात भूकी रही प्यासी रही अपना पेट काट काटकर मुझे खिलाती रही मुझे पढ़ाया लिखाया मा मुझे अपनी नजरों से दूर मत करना वरना तेरा ये बेटा जीते जी मर जाएगा ऐसा मत कहो बेटे मेरी उमर तुझे लग जाए हमारे साथ इतनी बड़ी नाइंसाफ ही हमारा पेटा जिंदा है और तुमने हमें आज तक किसली नहीं बताया कि कहीं तुम्हारे पेटे का आशो अराम रचिंजाए आपके किसी सवाल का जवाब मेरे पास नहीं है मालिक मैं तो खुद अपनी प्रायश्चित की आख में जल रहा हूं हमेशा इश्वर से यही प्रार्थना करता रहा हूं कि मरने से पहले एक बार मुझे अपने मालिक से मिल लेके लायक बना दे ताकि देवता समान मालिक से अपने गुनाहों की माफी मांग सकू इतना बड़ा कुनाह करने के बाद मुझसे माफी की उम्मीद करते हूँ अरे भगवान चाहे तो वो भी तुम्हें माफ नहीं कर पाएगा आप ठीक कह रहे हैं मालिक सजा तो भगवान मुझे देही चुका है जिस आलाद को मैं होनहार बनाना चाहता था वही खुनी मुझरिम बन गया है खुनी मुझरिम? किसका खुन किया है उसमें? खुन किया है आपके जजबातों का खुन किया है आपके बेटे की महपत का खुन किया है उसने कॉलिज के एक लड़के का कैसी बाते कर रहे हो तुम हा मालिक उसने कॉलिज के एक लड़के का खुन करके भोली भाली प्रिया को अपनी खुनी साजिश में पसा लिया है ताके प्रिया अमर को छोड़कर उससे शादी कर ले मगर मैं ऐसा नहीं होने मैं आपके बेटे का हक उसे दिला कर रहूंगा चाहे इसके लिए मुझे कोई भी कुर्बानी देनी पड़े क्या बक्वास कर रहे हो टाइगर यह बक्वास नहीं हकिकत है तुम राय बहादुर लक्ष्मी नारायन के बेटे नहीं हो बलके उनका असली बेटा इंस्पेक्टर अमर है एसा हागिस नहीं होसकता है इससे पहले कि वो बुड़ा अपनी जादा अमर के नाम कर दे तॉए बाद hr हुआ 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 है अ अ हुआ बेटे बापा, बेटे बापा बेटे बेटे बापा यह क्या? रो रहे हैं आप? मुझे रोने दे, रोने दे भरसों से बाब कर रके हुएए थी बेटे बेजाने दे बेजाने दे नई पापा बेटे मैं टोट गिया था बिल्कुल अकेला हो गया था बेटे हाः बिल्कुल अकेला इह ने लिखे देख लक्षमी ये ये तेरा बेटा है तेरा अपना खून अरे आज तरी माँ जिन्दा होती न तुझे देखकर फूले नहीं समाती देख लक्षमी कितना होना रहे तेरा बेटा कितना होना रहे मुझे तुझ से कोई घिला नहीं कोई सिक्वा नहीं बग्वान तुम्हें मेरी जोली खुश्यों से भर दिए पापा पाविकी मुझे महलुम है उसने खून किया है इस वक्त घर में नहीं है जैसी आएगा मैं उसे कानून के हवाले करूँगा हाँ बेटे हाँ मेरे बेटे मुझे अरेस करवाईगा मुझे इसलिए कि आज तरह असली बेटा मिल गया है और मैं तरह असली बेटा नहीं हूँ अच्छा हुआ तु मेरा असली बेटा नहीं है अरे मेरा खून किसी का खून नहीं कर सकता अरे तू तो हत्यारा है तुने एक इनसान का खून किया है बाप के जस्पात का खून किया है अरे भगवान तुझे ऐसी सजा देगा भगवान जब सजा देगा तब देगा अगर आज और अभी इसी वक्त तुने इन डॉकिमेंट्स पर साइन नहीं किये तो मैं तुझे ऐसी सजा दूँगा जो आज तक एक बेटे ने अपने बाप को नहीं दियोगी क्या है यह यह स्टैंप पेपर है इसमें लिखा है कि आप अपने दयालू हातों से अपनी सारी जाइदाद विकी के नाम कर रहे हैं लिजे लिख दीजे ऐसा हर्गिस महीं होगा अपड़े नहीं तो झाल कि अच्छा हुआ तो खुद ही यहां गया अच्छा हुआ तुने अपने बाप पर हाद उठाया अरे सौतेला ही सही लेकिन 20 साल से तेरे पपो के बोच को उठा रहा है मैं तुझे जिन्दा नहीं चोड़ूँगा है बांदो इनको अब अगर जरा से भी देर की साइन करने में तो तेरी आखों के सामने तेरे इस लाड़ले बेटे को कोली मार तुगा जिसके लिए तुब 20 साल से तरपा है मैं तो कहता हूं राय साहब अब साइन कर ही दीजे नहीं बापा कोई उल्ड़ सीधा पेपर साइन मत करना अरे जाने ते इस जाइदात को असली जाइदात तो तू है मेरी अगर तुझे कुछ हो गया ना तो मैं अपने आपको सिंदगी पर माफ नहीं कर पाऊंगा हाँ छोटे इन दोनों को ऐसी मौत देना के कांदाहा देने के लिए लोगों को तकलीफ ही नहीं हो आई गुट यह बाउम है ताइम बाउम दस मिनट में तुम लोग के कहानी का खेल खत्म खेल कब शुरू होता है और कब खत्म यह तो उपर वाला ही जानता है मैं तो सिर्फ इतना जानता हूं कि तुम लोगों का खेल खत्म किये बिना मैं मरूंगा नहीं जितना बोलना है बोल ले दस मिनट के बाद तुम बोलने के लाइक नहीं रहेगा चलो एकी चला झाल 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 आज तुमने मेरा साथ दे के मुझे जिन्दकी भर के लिए खरीद लिया है टाइगा अरे बेमान बेमान का साथ नहीं देगा तो बेमानी का क्या होगा बरकुर्दार बैठो बैठो अब तक तो उन दोनों बाप बेटों का काम खत्म हो गया होगा भगवान उनकी आत्मा को शांती दे अब एक चोटा सा काम हमारा भी कर दो बोलिए बोलिए इन काखजाद पर दस्रक्त कर दो तो हम तुम्हें तुम्हारी जाधात के काखजाद और तुम्हारे नीगेटिव यानि तुम्हारी मौत का सामान तुम्हें वापस कर देंगे यह चीटी ए तुम्हारे मुझसे शोबा नहीं देती बर्खुरदार हामोशी से दस्तागत करदो इसी में तुम्हारी भ़लाई है पर कितनी बडी रकम हमने भी तो तुम्हे एतनी बडी रकम दिलवाई है अबे वो तो मेरी अपनी थी अरे हम भी तो तुम्हारे अपने हैं लो दस्ताखत कर दो लो लो सोच क्या रहे हो चाबाश अरे लो भाई लो दस्ताखत कर दो चुपचापचाएदाद के काखजात और वो नेगेटिब मेरे हवाले कर दे तो गया तुम हमें गोली मारोगे जब मैं तौलत के लिए अपने उस पाप को मार सकता हूं जिसने मुझे पाल पोस कर बढ़ा किया तो तुखे चीज़े भे हम इन चोटे मोटे खिलोनों से नहीं दर्दे बर्खुरदार हमें मालूम था कि तुम्हारा गरम खून तुम से ऐसी बेवकूफी जरूर करवाएगा उल्लू के पठे ये पिस्टॉल खाली है हाँ इस से पहले के हमारे भेडिये तुम्हें नोच डाले इन काखजात पर दस्तागत कर दो फिर हम तुम्हें एक ऐसा खुब्सूरत तुफ़ा देंगे कि जिसके लिए तुम जिन्दगी भर तरस्ते रहे हो इससे पहले के इसका बाप स्पी तुम तक पहुंचे बेहतर है के इसे फौरन अपना बना लो शादी के पूरी तैयारियां उपर है जाओ God bless you my son जल झाल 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 झाल